असलालेकॉम आज मैं बना रही हूं तंदूरी चिकन तेज के लिए ना ही तंदूर चाहिए न ओवन यह बहुत ही कम वक्त में आसानी से बहुत ही जल्दी कुई तरीके से बना सकते हैं आप इसको गैस स्टोप पर बनाईए बहुत ही आसानी से बन जाती है और इसका जो पीस ही प्रफर किये हमने तंदूरी चिकन बनाने के लिए हमने कुछ लैक पीस लिये हैं तो उसको हमने धोके और जाली की बतन में रख दिया है जिससे कि इसका इस्ट्रबान ही निकल जाए इसके बाद हम इसके दोनों तरफ कट लगा लेंगे जो हम कट लगाएंगे वो क और यहाँ पेहम निकल लेते हैं तो सबसे पहले एड़ करेंगे दही लिया है एक चमच एराउं 50 ग्राम और यहाँ पे हमने लियाए एक निवू करस इसको भी इसमें हम एडेनेशन जल्दी हो जाता है ते हम लेंगे एक छमच गार्लिक पेस्ट ओर आदा चमच पेहम आड लाली पाउडर हाफ टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्स पाउडर हाफ टीस्पून चाट मसाला जरूर एट कीजिए इसका टेस्ट चंदूरी चिकन में बहुत ही अमर्जिंग आता है तो अब हम इन सब मसालों को मिक्स कर लेंगे यहां पर मैं नमक एड़ करना भूल गई तो मै एगनटा मेरिनेट करेंगे क्योंकि यह बोन के साथ में है बोन का चिकन थोगा देर से मरीनेट होता है टाइम लगता लगता तो अगर time हो तो 2 घंटे मेरिनेट कर लीजिए वैसे तो हम कहते हैं कि अगर overnight मेरिनेट करके छोड़ दीजिए फ्रिज में तो सुबह का result देखिए बहुत जबर दसूरता है तो हम तो mostly रात को भी मेरिनेट करके छोड़ देते हैं यह अभी जल्दी बना रहे हैं तो इसलिए आज हम एग घंटा मेरिनेट करेंगे स्पून से मसाले कट के अंदर नहीं जाते तो इसलिए हम हाँ से कट के अंदर मसाले भर देंगे जिससे की चिकन अच्छे से मेरिनेट हो जाए तब इसका टेस्ट खुलके आएगा अब इसको मार्केट जीसा लुक लाने के लिए इसमें फोड़ा सा एड़ कर देंगे फू तो बस हम फोड़ा सा ही चिकन के फीस इसमें रख देंगे और हम थोड़े से हिरखेंगे तो पानी चोड़ेगा तो Ho चाहला इसमें हो जाए कि यह हम सारा मुझा खाहा बाइब किन दर कें में खाएगा तो खाने में च्या लगेगा तो इसको full flame पे हम 1-2 मिनिट रखेंगे उसके बाद में इसको हम पलट देंगे तो 1-2 मिनिट के बाद में जो हम पलटते हैं तो यह देखें मसाला है जो इसका दही का पानी होता है वो जल्दी dry हो जाता है अगर आप इस तरीके से step by step follow करेंगे तो आपको चिकन बहुती juicy और tender बनके तयार होगा ओवर cook भी नहीं होगा जो इसका पानी है मौशर है वो बना रहेगा बरकरार रहेगा इसमें तब इसका खाने का मज़़ा आता है अगर आप इस channel पर पहली बार आहें तो like कर लीजिए और recipe अच्छी लगे तो subscribe कर लीजिए और दोस्तों में share कीजिए इसी तरीके से आपके लिए हम अच्छी recipe लाते रहेंगे अब हम गैस की फ्लेवर को slow कर देंगे और हमारे चिकन के लाइक पीस तयार हो गए है तो इसको हम निकाल लेते इसमें से इसी तरीके से हम second batch भी तयार कर लेंगे इसके बाद में हम चिकन को तंदूरी flavor देने के लिए जाली रखे हम रोष्ट कर लेंगे जिससे के विल्कुल एक तंदूर जैसा फ्लेवर इसमें आ जाए और बीच बीच में हम आयल भी लगाते जाएंगे यह हम बटर लगा देंगे तो इससे क्या होता है कि अंदर का मौश्यर बना रहता है और जिससे यह खाने में दूसरी जो टेंडर लगता है तब इसका फ्लेवर उबर के आता है इसको हम दो से तीन मिनट तक फुल फ्लेम पे इसको रोष्ट कर लेंगे अब तंदूरी चिकन तयार हो गया है सर्ट करने से पहले चिकन पर एक कोड़ बटर का और लगा देंगे जिससे कि यह बूसी और टेंडर बना रहे है तो यह हमारा तंदूरी चिकन तयार है तो लग रहा है ना मज़ेदार तो इसी तरीके से बनाएए इस्टे बाइस्टे फालो कीजिए अब हम गैस को आफ कर देते हैं ऐसे हम सेकेंड वैस तयार कर लेंगे अब हम इसको सर्ट करेंगे प्याज और नीबू के सा साथ में तो हम यहां पर सिर्फ नीबू और प्याज के साथ में सर्फ कर रहे हैं आप एक बाद जरूर ट्राइ कीजिए अगर आप ट्राइए करें तो अपना फीडबेक जरूर दीजिएगा फिर मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में एक नई रेसिपीक साथ तम तक आप अपना ख्याल रखिए और हमें इजाज़त दीजिए अल्ला हाफिज